Hi friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com. और एक क्वेश्चन ऐसा है जो हम सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर हम किसी स्टॉक को बाय करते हैं और बाय करने के बाद में सपोज वो स्टॉक नीचे आने लगता है तो उस केस में आ, आ, हम कहां पर एवरेज करें। यहां पर एवरेज की ही मैं यहां पर बात करूंगा इस पूरे आ, आ, सेशन में, आज की इस वीडियो में। यहां पर स्टॉप लॉस की बात हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि स्टॉप लॉस लगाना अपने आप में आ, मेरे हिसाब से गलत है और आ, इस बात को जितनी भी हमारी वीडियोस हैं उन सभी वीडियोस में मैंने बताया भी है कि किस तरीके से आ, यहाँ पर ऑपरेटर स्टॉप लॉस लगवाकर हम सबके स्टॉक्स को, हम सबके शेयर्स को सस्ते प्राइस पर अपने पास ले जाता है और आ, महंगे प्राइस पर फिर हमें वापस से बेचता है जब हमें ऐसा फील होता है कि we are the only left out in this rally और हमें uh, अभी इसमें बाय कर लेना चाहिए, और वापस से अगेन सेम सिचुएशन यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। तो जब भी हम किसी स्टॉक को परचेज करें, हमेशा परचेज करने से पहले दो तीन चीजें हमेशा हमेशा चेक कर लेनी चाहिए। नंबर वन, जैसे ये कंपनी का बिजनेस यहां से क्यों ग्रो करने वाला है। सेकंड, कंपनी की जो बैलेंस शीट है वो कितनी स्ट्रॉन्ग है। थर्ड, कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट हैं, जो क्वार्टरली नंबर्स हैं, जो क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं, उसमें रेवेन्यू भी काउंट होती है और उसमें नेट प्रॉफिटेबिलिटी भी काउंट होती है। साथ में जो ईयरली रिजल्ट्स हैं वो आ, सब कितने अच्छे हैं। और जब इन सब चीजों को चेक कर लें, जब हम बिजनेस को श्योर कर लें that this is a growing business, company को चूज कर लें that this is the market leading company और this is one of the uh, main company in this industry having the good balance sheet and uh, quarterly results, those are the recent quarterly results are good results. और uh, इन सब चीजों के साथ में कंपनी के सिलेक्शन के बाद में whether this company is available at a good price, वो हम टेक्निकल एनालिसिस के बेस पर बहुत सारे हमारे चार्ट पैटर्न्स हैं, बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं जिन सबको यूज करके हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि इस लेवल पर हमें इसे बाय करना चाहिए। लेकिन बाय करने के बाद में इस बात की पूरी प्रोबेबिलिटी है कि वो टारगेट को हिट करने से पहले एक बार नीचे आना शुरू करे। नीचे आना के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। रीजन नंबर वन, हम कभी भी किसी भी टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बेस पर यह चीज डिसाइड नहीं कर सकते कि आ, इसके नीचे ये स्टॉक प्राइस नीचे नहीं जा सकता, जिस लेवल पर हम बाय कर रहे हैं कि उसके नीचे शेयर प्राइस जा ही नहीं सकता। ऐसा कोई भी इंडिकेटर इस दुनिया में नहीं बना है। तो हमेशा इस बात के लिए किसी भी स्टॉक में, चाहे वो जितनी मर्जी जितनी मर्जी अच्छा बिजनेस हो, जितनी मर्जी अच्छी उस बिजनेस की कंपनी हो, और जितना ही अच्छे हम जितना मर्जी अच्छे हम टेक्निकल एक्सपर्ट हो चार्ट के एनालिसिस में, उसके बावजूद भी स्टॉक प्राइस फर्दर नीचे जा सकता है, क्योंकि जिन लोगों ने सेल ऑफ करके, जिन लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग करके उस शेयर प्राइस को यहां तक लेकर आए हैं, करंट लेवल तक लेकर आए हैं, वही लोग इस शेयर प्राइस को और ज्यादा नीचे लेकर जा सकते हैं। तो ये कंपनी स्पेसिफिक भी हो सकता है, ये इंडस्ट्री स्पेसिफिक भी हो सकता है। से फॉर एग्जांपल, जैसे आईटी कंपनीज की हम बात करते हैं, आईटी कंपनीज में मार्जिन थोड़े से डाउन होने शुरू हुए, so all IT companies started coming down. Even currently right now जो निफ्टी है वो काफी ऊपर आ चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी आईटी कंपनीज अभी तक ऊपर नहीं आई हैं। तो यहां पर थ्री रीजंस हो सकते हैं। यहां कंपनी स्पेसिफिक रीजन हो सकता है कि कंपनी में ही प्रॉब्लम है, या फिर कंपनी में प्रॉब्लम नहीं है, जो आ, कुछ मेजर शेयर होल्डर्स हैं आ, वो प्रमोटर्स भी हो सकते हैं, एफआईआईज भी हो सकते हैं, डीआईएस भी हो सकते हैं और वो एचएनआईज भी हो सकते हैं, वो सेल ऑफ कर रहे हैं और उनके अपने रीजंस हैं। तो कंपनी में प्रॉब्लम हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। कंपनी अच्छे होने के बावजूद भी जो शेयर होल्डर्स हैं उनको पैसे की जरूरत हो सकती है, और पैसे की जरूरत ये भी हो सकती है कि उनके पर्सनल रीजंस हैं या फिर उनको दूसरी किसी कंपनी में ज्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आती है, ये भी एक रीजन हो सकता है। तो इस कंपनी स्पेसिफिक रीजन से नीचे आ सकता है। इंडस्ट्री में मार्जिन्स कम हो गए हैं, पूरी इंडस्ट्री में ही प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो गई है, इस रीजन से भी नीचे आ सकता है। जैसे मैंने आईटी का आपको एक एग्जांपल दिया। थर्ड रीजन क्या हो सकता है कि ना तो कंपनी स्पेसिफिक प्रॉब्लम है, ना ही इंडस्ट्री स्पेसिफिक प्रॉब्लम है, बल्कि पूरी ओवरऑल मार्केट में ही करेक्शंस का माहौल है, पूरी मार्केट में ही प्रॉफिट बुकिंग है या पूरी मार्केट में ही सेल ऑफ आया हुआ है। Profit booking and sell off almost एक ही बात है, लेकिन दोनों चीजों में एक डिफरेंस है। जब मैं सेल ऑफ की बात कर रहा हूं तो यहां पर पैनिक की बात कर रहा हूं और प्रॉफिट बुकिंग की बात कर रहा हूं तो यानी कि जरूरत से ज्यादा शेयर प्राइसेस ऊपर चले गए हैं और वहां पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स या मीडियम टर्म इन्वेस्टर्स का थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करना बनता है। ऐसे में जब वहां पर सेलिंग प्रेशर आ जाता है तो सेलिंग प्रेशर किसी पैनिक की वजह से नहीं है, किसी इवेंट की वजह से नहीं है, यहां पर किसी डर के माहौल की वजह से नहीं है, बल्कि क्योंकि उन्होंने जिस प्राइस पर लिए थे और जो अभी प्राइसेस हैं वहां पर 50, 60, 80% के गेन्स हैं, तो उनको भी कहीं ना कहीं लगता है कि जरूरत से ज्यादा रैली हो गई है, थोड़ा सा मार्केट आराम करेगी, थोड़ा सा कंसोलिडेशन में जाएगी, गिरावट बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेड नहीं है, लेकिन टाइम करेक्शन यहां पर जरूर होगा, तो उस चीज के चलते वहां पर गिरावट आती है। अब पॉइंट ये आता है कि जब हमने से फॉर एग्जांपल किसी कंपनी ने, किसी स्टॉक ने 200 रुपीस का लाइफ टाइम हाई बनाया और लाइफ टाइम हाई बनाने के बाद में 200 रुपीस का लाइफ टाइम है से फॉर एग्जांपल, उसके बाद में वो शेयर प्राइस ने नीचे आना शुरू किया। नीचे आने के क्या रीजन है? हमारे हिसाब से से फॉर एग्जांपल मार्केट की करेक्शन है, ओवरऑल कंपनी स्पेसिफिक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर कंपनी स्पेसिफिक प्रॉब्लम है तो हम उसमें इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे, क्योंकि हम यहां पर बिजनेस भी एनालाइज कर रहे हैं, यहां पर हम कंपनी भी एनालाइज कर रहे हैं, यहां पर हम करेक्शन भी देख रहे हैं। तो करेक्शन कभी भी इस पर्टिकुलर केस में इंडस्ट्री की प्रॉब्लम की वजह से नहीं होनी चाहिए, कंपनी के प्रॉब्लम की वजह से नहीं होनी चाहिए, वो ओवरऑल जनरल सेंस की वजह से होनी चाहिए, ओवरऑल माहौल की वजह से होनी चाहिए। जब ओवरऑल माहौल की वजह से करेक्शन आई, बिजनेस भी ठीक था, कंपनी भी ठीक थी, और जिस प्राइस पर हमने परचेज किया उससे भी सपोज शेयर प्राइस नीचे चला गया, तो यहां पर two hundred rupees life time high था, 150 करंट प्राइस आया, हमें अपने पैरामीटर्स के हिसाब से हमने चूज किया कि यहां पर हमें इसमें बाइंग कर लेनी चाहिए। बाइंग करने के बाद में शेयर प्राइस और नीचे आया, शेयर प्राइस और नीचे आता है, तो वो कौन से लेवल्स हैं जहां पर हमें एवरेज करना चाहिए। एवरेज करने का क्या मतलब है? Buying more at a lower level. तो 150 पर हमने बाय किया, शेयर प्राइस 140 आ गया, 130 आ गया, तो हम किस लेवल पर बाय करें, ये averaging करना और इसके सही लेवल्स पता करना, इस बात को समझना कि हमें कब वापस से दोबारा और बाय करना चाहिए, एड मोर करना चाहिए, averaging करनी चाहिए, इस चीज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां इस बात को समझने से पहले कि कब हमें एवरेज करना चाहिए, इस बात को समझने के लिए हमें इस बात को भी समझना पड़ेगा कि हमने जो फर्स्ट टाइम बाय किया है वो कितने टाइम फ्रेम के लिए बाय किया है। तो यहां पर जो स्विंग ट्रेडिंग है वो स्विंग ट्रेडिंग या फिर जो इन्वेस्टमेंट है वो आ, हम इसको थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। नंबर वन, हम बाय कर रहे हैं यहां पर थ्री टू फाइव परसेंट या सिक्स परसेंट गेन के लिए। दूसरा हमारा averaging हो सकता है कि हम टेन परसेंट के आसपास के गेन के लिए बाय कर रहे हैं। थर्ड हमारा हो सकता है कि ट्वेंटी परसेंट के गेन के लिए बाय कर रहे हैं और फोर्थ हमारा हो सकता है कि फोर्टी परसेंट प्लस गेन के लिए बाय कर रहे हैं। तो यहां पर हमारे चार्ट पैटर्न के प्रोबेबिलिटी जो है कि कितने परसेंट प्रोबेबल गेन आ सकता है उसके ऊपर ये चीज डिपेंड करेगी। तो अगर हमने फाइव परसेंट गेन के लिए बाय किया है तो जनरली फाइव परसेंट हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वन मंथ के टाइम पीरियड में हमें वो फाइव परसेंट का गेन मिल जाए। तो जब हम वन मंथ के टाइम पीरियड में फाइव परसेंट के गेन की बात कर रहे हैं तो अगर हमने आज ही परचेज किया और हमारा बाइंग प्राइस से फॉर एग्जांपल वन फिफ्टी रुपीज है तो हमें सेम डे अगर वो और नीचे चला जाता है, सेम डे हमें कभी भी averaging नहीं करनी चाहिए। आप इस बात को ध्यान से समझना, हम किसी भी सिचुएशन में हो, जिस डे हमने अपनी प्राइमरी बाइंग की है, फर्स्ट बाइंग की है, हमें सेम डे स्टॉक प्राइस के नीचे जाने पर कभी भी averaging नहीं करनी चाहिए। उसका रीजन है कि उस दिन सेल्स फोर्स इतना ज्यादा हो सकता है, सेलिंग प्रेशर इतना ज्यादा हो सकता है कि हम बाइंग करते जा रहे हैं और जो averaging हमें बाद में करनी चाहिए थी, लोअर लेवल पर करनी चाहिए थी, वो सेम डे ही हमारे सारे पैसे averaging में खत्म हो गए और हमें ऐसा फील होने लगा कि हम स्टक हो गए हैं। तो अगर वन मंथ का टाइम पीरियड का होराइजन है, फाइव परसेंट हम कमाना चाहते हैं, तो हमें सेम डे एवरेज करने के बदले नेक्स्ट डे एवरेज करना चाहिए। फर्दर एवरेज हमें उससे नेक्स्ट डे करना चाहिए और फर्दर एवरेज हमें उसके नेक्स्ट डे करना चाहिए, जिससे अगर three four days consistent fall आए तो एवरी डे का जो फॉल है हमें उसका बेनिफिट मिल सके। यानी कि टू थ्री परसेंट एक दिन नीचे आया, हमने averaging कर लिया, next day two three percent further नीचे आया, हमने और averaging कर लिया, और थ्री फोर परसेंट फर्दर नीचे आया, थर्ड डे हमने और averaging कर लिया। हम थ्री टाइम्स बाइंग कर सकें, वन जो फर्स्ट डे बाइंग की, सेकंड थ्री फोर परसेंट नीचे आने पर बाइंग की नेक्स्ट डे, और अगर नेक्स्ट डे वो गैप डाउन ओपन हुआ, टेन परसेंट नीचे ओपन हुआ, ट्वेल्व परसेंट नीचे ओपन हुआ, तो हम सीधा टेन परसेंट डाउन पर ही बाइंग कर सकें। अगर हमने सेम डे बाइंग की होती, सेम डे averaging की होती, तो नेक्स्ट डे जो टेन परसेंट का फॉल है हमें उसका बेनिफिट नहीं मिला होता। सेम डे averaging करना इज ए रॉन्ग स्ट्रेटजी। हमें वन नेक्स्ट डे से पहले averaging नहीं करनी चाहिए। अगर हमारा प्रोबेबल प्रॉफिट यहाँ पर फाइव सिक्स परसेंट के आसपास है और हमारा होराइजन वन मंथ के आसपास है। सेकंड सिनेरियो आता है कि हम टेन परसेंट से ज्यादा कमाना चाहते हैं और जो हमारा टाइम पीरियड है वो वन मंथ से थ्री मंथ्स के आसपास है। इस केस में हमें averaging सेम वीक में नहीं करनी चाहिए, हमें नेक्स्ट वीक में averaging करनी चाहिए। इस बात को ध्यान से समझना, हमें सेम वीक में averaging नहीं करनी चाहिए, पूरा वीक जितना फॉल होता है होने दो यहां पर, क्योंकि अगर लगातार फॉल हो रहा है तो नेक्स्ट वीक तक जितना फॉल आया और उसके बाद में हमने averaging की तो उसका हमें बेनिफिट मिलने वाला है। और अगर हमने सेम वीक में ही averaging कर ली और नेक्स्ट वीक फिर से फॉल आ गया, ये यहां पर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, क्योंकि हमारा होराइजन थ्री मंथ्स का है, हम यहां पर थोड़ा सा ज्यादा कमाने की सोच रहे हैं, हम टेन ट्वेल्व परसेंट कमाने की सोच रहे हैं over a period of three months. तो थ्री मंथ्स के पीरियड में टेन परसेंट कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें नेक्स्ट वीक averaging करनी चाहिए, सेम वीक हमें averaging नहीं करनी चाहिए। थर्ड हमारा टाइम पीरियड आता है कि हम ट्वेंटी परसेंट के आसपास कमाना चाहते हैं और यहां पर सिक्स मंथ्स का हमारा टाइम पीरियड है, सिक्स मंथ्स का हमारा होराइजन है। तो जब सिक्स मंथ्स का हमारा होराइजन है और ट्वेंटी परसेंट के आसपास कमाना चाहते हैं तो हमें सेम मंथ में averaging नहीं करनी चाहिए, हमारा averaging नेक्स्ट मंथ में होना चाहिए। से फॉर एग्जांपल हमने किसी पर्टिकुलर स्टॉक में ट्वेंटी परसेंट के टारगेट के लिए, प्रॉफिटेबिलिटी के लिए हमने आज बाइंग की, this is September month, तो हमें और उसके बाद स्टॉक प्राइस नीचे आना शुरू हो गया किसी भी रीजन से, that could be any reason कि इवेंट्स बेकार हो गए, ओवरऑल मार्केट गिर गई, ओवरऑल मार्केट में profit booking sell off, whatever the reason is, और स्टॉक प्राइस नीचे आना शुरू हो गया, तो हमें सितंबर में हमने फर्स्ट बाइंग की, सितंबर में हमें averaging नहीं करनी चाहिए, हमें averaging अब नेक्स्ट मंथ अक्टूबर में करनी चाहिए। ये हमारा uh, किस सिचुएशन में है, जब हम ट्वेंटी परसेंट के आसपास कमाना चाह रहे हैं सिक्स मंथ्स के होराइजन पर। उसके बाद में बात आती है कि हम फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट और उसके बाद में या फिर हंड्रेड परसेंट कि हमने आज बाय किया, लाइफ टाइम हाई तक पहुंचने में यहां पर एटी परसेंट का गैप है, नाइंटी परसेंट, वन हंड्रेड परसेंट का गैप है, उसके लिए हम आज बाइंग करते हैं, तो आ, हमें कब averaging करनी चाहिए? यहां पर भी हमारा सेम ही सिचुएशन रह सकता है, नेक्स्ट मंथ से पहले हमें averaging नहीं करनी चाहिए। थ्री मंथ्स का टाइम पीरियड बहुत ज्यादा हो जाता है क्योंकि एवरी मंथ हमें सैलरी मिल रही होती है, तो जब एवरी मंथ सैलरी मिलती है तो आ, हमें ऐसा कभी नहीं करना चाहिए कि आ, खर्चे हमने क्रेडिट कार्ड से कर लिए और यहां पर आ, जो हमारे खर्चे के पैसे थे उसको सेम मंथ में ही, because stock price has come down, हमने उसमें पैसे लगा दिए, हमें ये काम नहीं करना चाहिए। तो हमारे फोर सिचुएशंस हैं when we are trying to make five six percent. Same day averaging नहीं करनी है, नेक्स्ट डे averaging करनी है। अगर हमारा पीरियड uh, यहाँ पर थ्री मंथ्स के आसपास का है and we are targeting ten percent plus profitability, तो हमें नेक्स्ट वीक में averaging करनी है, सेम वीक में हमें averaging नहीं करनी है।
अगर हमारा यहाँ पर टारगेट 20% के आसपास है और सिक्स मंथ्स का हमारा होराइजन है तो हमें सेम मंथ में averaging नहीं करनी है, हमें नेक्स्ट मंथ में averaging करनी है। और उसके ऊपर जितने भी सिनेरियोज हैं वो वन ईयर की है, 40% गेन, 50% गेन, 100% गेन, हम नेक्स्ट मंथ averaging कर सकते हैं। यहां पर averaging में जल्दबाजी के जो रिजल्ट्स हैं वो कभी भी अच्छे नहीं होते। हमें averaging करने में परसेंटेज का तो डिफरेंस देखना ही चाहिए, हमें साथ में यहां पर टाइम पीरियड का भी डिफरेंस देखना चाहिए। टाइम पीरियड का डिफरेंस एक्चुअल में averaging करने के लिए परसेंटेज के डिफरेंस से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इस चीज को और अच्छे से समझना है तो कुछ स्टॉक्स में बैक टेस्टिंग करके देखना कि अगर हमने टीसीएस को 30% डाउन पर बाय किया और उसके बाद में एवरी मंथ हम इसको एवरेज करते गए, इवन दो प्राइस नीचे नहीं आया उसके बावजूद भी एवरी मंथ हम उसको एवरेज करते गए और लाइफ टाइम हाई का टारगेट रखा, तो टोटल हमारा कितना पैसा लगा, किस किस पैसे को कितने मंथ हुए और टोटल मिलाकर एवरी मंथली इन्वेस्टमेंट के ऊपर हमारा कितने परसेंटेज गेन आया। टाइम वाइज इन्वेस्टमेंट averaging करना, टाइम वाइज averaging करना अपनी ओपन पोजीशंस में, यहां पर ओपन पोजीशंस का मतलब यहां पर एफएंडो नहीं है, ओपन पोजीशंस का मतलब यहां पर इक्विटी ट्रेडिंग ही है। तो टाइम वाइज टाइम का ध्यान रखते हुए जब हम averaging करते हैं हमारे रिजल्ट्स सुपर्ब निकल कर आते हैं। इस चीज को और ज्यादा अच्छे से समझने के लिए जैसा मैंने आपको बताया यहां पर बैक टेस्ट करके देखो और बैक टेस्ट करने के लिए हमें जो मेहनत करनी है, हाँ ऑफ कोर्स मेहनत के रिजल्ट्स अच्छे होते हैं। और जब हम खुद से बैक टेस्ट करते हैं किसी भी स्ट्रेटजी को लेकर, किसी भी अपने ट्रेडिंग बेट को लेकर, तो हम अलग ही कॉन्फिडेंस में होते हैं क्योंकि वो हमने खुद से किया होता है, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं किया होता। तो यहाँ पर सोचकर समझकर अच्छे से सीखकर जब हम ट्रेड करते हैं तो आ, हमें 30-40% कमाने से कोई रोक नहीं पाता, दुनिया कुछ भी कहती रहे। ऑफ कोर्स जब हम 30-40% की बात कर रहे हैं then we are talking about the CAGR, we are not talking about the every year gain. Sometimes when market is down, uh, it can happen that uh, in a particular year we are unable to make 40%, but in next year, of course, when market is in our favor, market is in a bull run, then we will be making more than 40%. So on an average, अगर हम थ्री इयर्स का होराइजन लेकर चलें, थ्री इयर्स में सभी तरह की साइकिल्स हमारी कवर हो जाती हैं, we will be able to make 30-40% CAGR। और 30-40% CAGR का मतलब है nobody can stop us from becoming rich. सिर्फ एक चीज हमारे सामने आ सकती है कि अगर ब्लेसिंग्स हमारे साथ नहीं है, ब्लेसिंग्स को साथ में लेकर चलने के लिए अच्छा बिहेव करना शुरू करो और चैंटिंग करना शुरू करो। कल फिर मिलेंगे एक वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। Thank you so much, have a nice day.